नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शुभांगी सिंह मिश्रा और आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम Icons Of MP में बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ bhopal के जाने माने एंटरप्रेन्योर और startup mentor Shri Pradeep Karambelkar ji मौजूद हैं, जो कि Founder और Director हैं Vision Invest Tech Pvt Ltd bhopal के। सबसे पहले सर का स्वागत करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका news18 पर।
Thank you, thank you, thank you, धन्यवाद।
तो चलिए अब बातचीत का सिलसिला शुरू करेंगे। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे सर कि आप अपने बारे में भी बताइए और आपके विजन के बारे में भी विस्तार से बताइए, क्योंकि हमारे दर्शक आपसे जानना चाह रहे हैं कि किस विजन के चलते आपने अपनी लाइफ को इतना आगे बढ़ाया।
सो, धन्यवाद टीवी 18। और जहाँ तक मेरे व्यक्तिगत लाइफ का सवाल है तो मैं एक इस पृष्ठभूमि से आता हूँ जहाँ मेरे पिताजी रिटायर्ड हाईकोर्ट जज थे Madhya Pradesh उच्च न्यायालय के, और बहनें भी सारी प्रोफेशनल है। मेरी सिस्टर वर्तमान में जॉइंट सेक्रेटरी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और छोटी सिस्टर साइकोलॉजिस्ट है। मेरी वाइफ भी एक बिजनेस वुमन है जो कि अपना कॉर्पोरेट गिफ्टिंग का बिजनेस करती हैं। तो पारिवारिक पृष्ठभूमि में कभी बिजनेस था नहीं, पर इस हमारे मेरे साथ इस परिवार में बिजनेस कहीं ना कहीं जुड़ गया। और bhopal में मैं दिल्ली से 2003 में वापस आया। उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे से 2003 तक मैं दिल्ली में था, जहां पर मैं एम्प्लॉयमेंट में था, अर्थात मैं शेयर्स से जुड़ी हुई कंपनियां, IT से जुड़ी हुई कंपनियों के साथ काम करता था और बहुत अच्छा वहाँ भी मेरा इस क्षेत्र में एक्सपोजर रहा। Madhya Pradesh इसलिए आया क्योंकि पेरेंट्स यहाँ शिफ्ट हुए और मैं भी चाहता था कि Madhya Pradesh में कुछ एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में अपना कुछ प्रारंभ किया जाए, इस उद्देश्य से, और 30 साल का भी हो गया था तो इसलिए मैं bhopal शिफ्ट हुआ। और एक सोच थी, मुझे ऐसा लगा कि इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री काफ़ी अधिक आने वाले समय में ग्रो करने वाली है, और इसीलिए वन स्टॉप इन्वेस्टमेंट सर्विसेज की सोच से कि क्यों ना एक ही जगह पर हम सारी इन्वेस्टमेंट्स की फैसिलिटी शुरू कर पाएँ, ये उस समय का नया कंसेप्ट था जब 20 साल पहले मैं यहाँ आया था। धीरे धीरे वही प्रतिभूत हुआ और लगभग आज की डेट में अगर आप देखें तो हर बिग फाइनेंशियल और wealth house all services under one roof कर रहा है। So that was our started. उस समय bhopal आज भी जैसा नॉन कमर्शियल सिटी है, उस वक्त भी कोई बहुत बड़ा कमर्शियल हब नहीं था, but we started well and we have done well. और वहाँ से ये जर्नी शुरू हुई, धीरे धीरे वो जर्नी आगे बढ़ती गई, लोग आगे बढ़ते गए और हम कई सारे क्षेत्रों में अपना डाइवर्सिफिकेशन कर पाए। जैसा आपको पता है, विज़न में आज की डेट में हम 2011-12 में हमने हॉस्पिटल मैनेजमेंट बिजनेस में हम आगे बढ़े, जिसके अंतर्गत हम एक यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ आए, जिसके अंतर्गत हम हॉस्पिटल और patient management system Madhya Pradesh शासन के विभिन्न चिकित्सालयों के लिए करते हैं और 11-12 वर्षों से यह बिजनेस विविधताओं को लेता हुआ उतार चढ़ाव के साथ जारी है और आज हम गर्व से कह सकते हैं कि तीन करोड़ से अधिक पेशेंट्स को विगत बारह वर्षों में हमारी कंपनी ने सर्व किया है। और एक ये नया आयाम है क्योंकि किस तरह से सिंक्रोनाइजेशन किया जा सकता है IT, ITES और ह्यूमन रिसोर्स का, ये हमने इस मॉडल में अपने आप को प्रूव किया है। 2017-18 में कंपनी इंक्यूबेशन सेंटर में और Madhya Pradesh शासन की पहली प्राइवेट इंक्यूबेशन सर्विसेज इंक्यूबेटर बनी और अभी तक हम डेढ़ दो सौ के करीब स्टार्टअप्स को मेंटर कर चुके हैं। कुछ स्टार्टअप्स में हमने सीड फंड भी किया है जिसमें मैं ही सीड इन्वेस्टर हूँ। 2019-20 में हम वर्ल्ड की सबसे बड़ी organisation marketing referral platform BNI business network international को bhopal लाए और अब इसमें भी लगभग 250 के करीब प्रोफेशनल्स, एमएसएमईज इसके मेंबर हैं और ये लगातार पिछले चार वर्षों में लगभग 400 से अधिक लोग बीएनआई में आए। तो विभिन्न क्षेत्रों में डाइवर्सिफाइड बिजनेसेस में हमारे ग्रुप को हमने एक्सपेंड किया है।
बिल्कुल, बहुत ही डाइवर्सिफाइड आपका विजन भी था जैसा आपने बताया। अब हर मुद्दे पर छोटी-छोटी प्रतिक्रियाएं आपसे चाहूंगी। सबसे पहले आपकी फ्लैगशिप कंपनी की बात करते हैं, Vision Invest Tech Private Limited के बारे में बताएं कि इस कंपनी को जब आपने एक विजन के साथ शुरू किया तो किस तरह से, क्या एक बड़ा चैलेंज था इस कंपनी को सेटअप करके आगे बढ़ाना, क्या वो जर्नी थी वो बताएं।
सो 2003-4 में जैसा मैंने बतलाया, तब ये व्यक्तिगत रूप से वन स्टॉप इन्वेस्टमेंट के रूप में विजन इन्वेस्टेक चालू हुआ। शुरुआत इसकी विजन एडवाइजरी सर्विसेज के रूप में हुई थी, जो 2019 में रेगुलेटरी नियमों के कारण 2019 में हमने इसको विजन इन्वेस्टेक किया। वन स्टॉप इन्वेस्टमेंट सर्विसेज में सारी ही इन्वेस्टमेंट सर्विसेज जो भी आती हैं, शायद वो म्यूचुअल फंड्स हों, इंश्योरेंस हों, चाहे वो इक्विटी से जुड़ी हुई हों, रियल एस्टेट ब्रोकिंग से जुड़ी हुई और बाद में स्टार्टअप इन्वेस्टमेंट्स हों, सारे ही इस इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो इस कंपनी में आते हैं। और हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि हम इसमें किस तरह से your concern is our concern, ये मोटो के साथ, जो कि हमारा रजिस्टर्ड मोटो है कि हम दूसरे के कंसर्न का ख्याल करते हैं, हम उसके साथ हमने इस बिज़नेस को बढ़ाया। बारह हज़ार से अधिक हमारे पास इसमें कस्टमर हो सकते हैं, पच्चीस हज़ार से अधिक कस्टमर्स को हमने टोटल जर्नी में अब तक सर्व किया है विभिन्न क्षेत्रों में। और सबसे बड़ी इसमें विशेषता ये रही कि हम पूरी तरह से लगातार डिजिटल होते जा रहे हैं। रिसेंटली इसी कंपनी ने वेल्दी करके एक फिनटेक कंपनी जो कि बैंगलोर बेस्ड है उसके साथ स्ट्रैटेजिक अलायंस किया और आज की डेट में वेल्दी और विजन का ये कॉम्बिनेशन एक बड़ा प्लेटफॉर्म तैयार हो गया है और आने वाले समय में हम Madhya Pradesh के सभी शहरों में टेक्नोलॉजी की मदद से इस फिनटेक और उस रिसर्च के माध्यम से नए प्रोडक्ट्स और नई सर्विसेज अपने कस्टमर्स को दे सकते हैं।
बिल्कुल, और अब आप इंक्यूबेशन सेंटर की बात कर रहे थे तो अगला सवाल भी उसी से जुड़ा है। वीएसपीएल जो Madhya Pradesh का पहला MP government approved private incubation centre है, इससे शुरू करने की प्रेरणा आपको कहां से मिली?
देखिए, मेरा बीच में जब मैं इस जर्नी से निकला और 10-15 वर्ष मैंने इसमें व्यतीत किए तो कहीं ना कहीं 2014-15 के समीप मुझे ऐसा लगने लगा कि giving back to the society के अंतर्गत कहीं ना कहीं मैंने अपने लाइफ में एक और नया पर्पज़ और विज़न जोड़ा, एम्पावरिंग एंटरप्रेन्योरशिप। और वो एक थॉट प्रोसेस था और अभी वर्तमान में हमारे जो विज़न स्टेटमेंट है उसमें यह है कि हम लगभग 2030 तक 1000 से अधिक एंटरप्रेन्योर्स को एम्पावर करना चाहते हैं। तो हम एक वे ढूंढ रहे थे कि कैसे हम इसको आगे बढ़ाएं। उसी दौरान हमारी सरकार ने स्टार्टअप पॉलिसी डिक्लेयर की और हम उसको कुछ हद तक कर भी रहे थे अनऑफिशियल रूप से, या उस सेगमेंट में न थे, पर हम लगातार मैं स्टार्टअप्स के साथ काम कर रहा था, नए एंटरप्रेन्योर्स के साथ काम कर रहा था और बहुत सारे स्टार्टअप्स को मदद कर भी रहा था। उसको हमने एक अमली जामा पहना दिया और इंक्यूबेशन सेंटर में अप्लाई किया और सरकार ने मुझे पहला इंक्यूबेशन सेंटर प्रदान किया। एमएसएमई समिट में मुख्यमंत्री ने मुझे उस का मेमोरेंडम हमको साथ में दिया and that's how we become the first private incubation centre of Madhya Pradesh.
Largest referral programme की हम बात करें, बीएनआई जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट रेफरल प्रोग्राम है, उससे bhopal लाने का ख्याल आपको कैसे आया?
जैसा मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले कहा कि एक हज़ार से अधिक एंटरप्रेन्योर को एम्पावर करने का जो मेरा गोल है 2030 तक, बीएनआई उसमें भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो जब मुझे बतलाया गया बीएनआई के बारे में, मैं ज़्यादा परिचित नहीं था, पर जब मुझे बतलाया गया कि एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो गिवर्स गेन की फ़िलॉसफी पे काम करता है, एक दूसरे को मदद करके एक दूसरे को ग्रो करने की और एम्पावर करने की बात करता है, तो मैंने कहा कि bhopal जैसे शहर में जो कि नॉन कमर्शियल सिटी है, जिसको हम कई बार बाबू सिटी भी कहते हैं, उसको हम किस तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकें बिजनेस सिटी के रूप में। So there can be a possibility. इसलिए फिर मैंने बीएनआई के लिए अप्लाई किया। Fortunately I got selected and that's how BNI is coming came to India, Madhya Pradesh और Bhopal in 2019 July, and that's how we started. छः महीने बाद कोरोना आया, सात महीने बाद, but we continued that journey. और जैसा मैंने कहा, लगभग पिछले चार वर्षों में 400 से अधिक लोगों ने bhopal में बीएनआई को ज्वाइन किया।
क्या बात है, बहुत इम्प्रेसिव ये चीज़ मुझे लगी सुनकर कि जिस तरह से आपने जिक्र किया कि बाबू सिटी से बिजनेस सिटी बनाना है bhopal को, और इसलिए आपने प्रयास भी किया जो सराहनीय है। आगे बढ़ेंगे, आपकी digital health asset management company Seva health के बारे में भी जानना चाहेंगे।
हाँ, मैंने जैसे बताया 2011-12 में मेरे साथी हैं, मित्र हैं यशदीप, वो मेरे पास आए थे और हम दोनों ने मिलके, उनका ही आइडिया था। मैंने कहा कि ये क्यों ना हेल्थ सर्विसेज को हम डिजिटल रूप में स्वरूप, और एक नया एक एक नया थॉट प्रोसेस था। जनरली गवर्नमेंट की जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं आज भी, वे हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और ह्यूमन रिसोर्स को अलग-अलग सोर्सेज से टेंडर करके वो लेते हैं। हमने उनको क्लब कर दिया और सरकार को प्रस्तुत किया कि हम इन तीनों ही सेवाओं को साथ में देंगे और सिंक्रोनाइज कर देंगे। सरकार ने हमारी उस बात को माना और हम लगातार इस प्रोडक्ट को, चूंकि हमारी मूल भावना सेवा थी कि हम छोटे शहरों तक कैसे लोगों तक पहुंच सके, हमने इस कार्यक्रम को प्रारंभ किया और आज हम एक समय पे सैंतालीस से अधिक Madhya Pradesh शासन के अस्पतालों को सर्व कर रहे थे। वर्तमान में भी हम चौबीस जिलों में कार्यरत हैं और हमारा उद्देश्य वही है कि हम सरकार के सभी डेटा को किस तरह से मैनेज कर पाएँ। तो इसमें हम हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, ह्यूमन रिसोर्स सारी चीज़ें Madhya Pradesh शासन के विभिन्न चिकित्सालयों में दे रहे हैं। और सबसे बड़ी जो उसकी मूल बात है वो हमारी मूल भावना है कि हम एम्पैथेटिक रूप से लोगों की, पेशेंट्स की, सरकार के जो हमारे गरीब तबके के लोग हैं, जो हमसे कुछ हद तक इकोनॉमिकली शायद वीक हैं, उनकी हम कैसे मदद कर सकें।
बहुत शुक्रिया आपका प्रदीप जी हमारे इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए और खास करके उन दर्शकों को वो समझाने के लिए जो शायद कुछ ऐसे ही सवाल लेकर अपने मन में बैठे होंगे, क्योंकि आज के समय में हम देख रहे हैं जिस तरह से कंपटीशन बढ़ रहा है, लोग काफी कंफ्यूज रहते हैं, लेकिन आप एक जीता जागता उदाहरण है कि कैसे अच्छा करने पर अच्छे का विस्तार होता है और अगर लाइफ में एक विजन हो तो कैसे आगे बढ़ा जा सकता है। बहुत शुक्रिया आपका। तो इसी के साथ हमारे खास कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।